धार्मिक केंद्र यह अगला बिंदू है हमने राजकी केंद्र देखे उनके बारे में चुना शाही केंद्र के बारे में चुना मंदिरों के निर्माण के बारे में कुछ सुना और अब हम चलते हैं धार्मिक केंद्र आखिर क्या थे जैसा कि पहले बताया है कि विजयनगर काल में राजनतिक, सामाजिक, आर्थिक जीवन में धार्म और विवन धार्मिक वरगों को बहुत ही महत्पूर्ण स्थान दिया ग अला कि हमने जितनी बातें की उसमें बारम बार ये स्पश्ट हो रहा है कि सभी को धर्म की पूर्ण स्थनत्रता थी और मंदिर निर्माण चाहे वो छोटे-छोटे मंदिर हों चाहे भवे मंदिर हों या भवनों के निर्माण या फील खाना इसमें भी अन्य धर्म के स्था ये बाचपश्ट है कि धर्मिक केंद्र भी तत्कालीन समाद में बहुत महत्पूर्ण स्थान रखे होंगे और इसके साथ ही ये भी परिलक्षित होता है इन विदेशी यात्रियों के विवरणों से कि धर्म के कठोर पालन के सिध्धान का बड़ी सक्ती से पालन किया जाता थ यहां के धर्म को धर्म की दिश्ट से देखा जाता था और उसके पालन अनुपालन में कोई कुटा ही नहीं बढ़ती जाती थी यहां की ये शायद प्रमुक विशेष्टा थी कि धर्म को सक्ति से उसको लागू किया जाए उसका पालन किया जाए अपने अपने धर्मों में राजा जो थे वे अपने को स्वैम को ईश्वर का प्रतिनिती मानते थे और उसके साथ ही साथ जो मंदिर वगर जो बनाए गया जो भव्य मंदिर या छोटे छोटे मंदिर बनाए गया वे शायद मंदिर एक तरीके से भगवान तक पहुँचने का जरिया माना गया मंदिरों क तो इस प्रकार हम सुछ सकते हैं, हम समझ सकते हैं कि तत्कालीन समाज में धार्मिक केंद्र कितने महत्पूर्ण रहे होंगे। विजय नगर शासन में धार्मिक केंद्रों की महत्ता यहीं समापनी होती। वास्तों में देखा जाए, आगे भी हम जानेंगे कि धर्म और विजय नगर के शासकों का संबंध एक तरीके से अपरिहार्य था, शायद आवश्चक भी था। फिलहाल हम चलते हैं उसके अगले बिंदु पर वो है राजधानी का चायन। आखिर ऐसे क्या कारण थे, क्या बाते थी, जिसको लेकर ये तै किया गया कि हम पी उनकी राजधानी बनेगी। राजधानी बनने के कई कारण सामानिता हम देखते हैं उसकी स्थिती, भागोले की स्थिती, जलवायू, जाने संख्या और आधी-आधी अन्य बाते हैं। लेकिन यहां एक विशेश बात है कि विजय नगर के शासिकों ने हम पी का जो चैन किया संभवता उसका कारण था कि यहां पर वीरुपाक्ष मंदिर और चंपा देवी मंदिरों के अस्थित्व थे। यहां यहां पर श्थित्व थे। वीरुपाक्ष मंदिर और इसके साथ ही चंपा देवी मंदिर। इसके यहां पर रहने के कारण इसे राजधानी का दर्जा दिया गया। और मंदिर किसी खेत्र के राजधानी बनने का कारण बना। इससे प्रेड़ना लेकर ही हमपी के शासकों ने विजानगर के शासकों ने उस खेत्र को अपने सामराज का मुख्ष शहर घोशित किया। आप समझ सकते हैं कि राजधानी के चैन में भी मंदिरों के अस्तित के कारण उसका आधार बनना ये बताता है कि विजानगर शासकों के लिए धर्म कितना महत्पूर्ण था। दक्षिन भारती राजशाही में ये वंश परंपरा की एक प्रमुक विशेष्टा थी कि देवता की सामुहिक भक्ति की जाती थी। मैं पना दोहरा दूँ डक्षन भारती शासकों में या राजवंशों में राजशाही वंशों में परंपरा थी कि जो जो पूजा करते थे अर्चना करते थे उसमें सामोईक रूप से शामिल होते थे दूसरे शब्दों में कि जो सामाजिक वर्ग थे उन वर्गों के लिए वर्गों के अनुसार वहां की पूजा होती थी वहां पे पूजा की जाती थी करवाई जाती थी तो राजधानी के चैन का आधार पुना एक बार मालूम हो दो प्रसिद्ध मंदरों की उपस्थिती इस प्रकार मंदिरों की किसी देवता विशेश की पूजा करने वाले वर्गों के सामाजिक अंतरण की रूप रेखा या निर्धारण में बहुत मुत्पूर्ण भूमिका थी संगम वंश के प्रारंबिक शासव शैव मतावलंबी थे आपको याद होगा कि दक्षिन भारत में शैव परंपरा और फिर वैशनों परंपरा ये दोनों प्रचलित थी तो आपको मालूम होना चाहिए कि ये लोग जो थे विजयनगर के संगम शासक मूल रूप से शैव मतावलंबी थे और उन्होंने विजयनगर के विरुपाक्ष की मंदिर का निर्माण कराया विजयनगर में जो बहुत पसिद्ध है विरुपाक्ष मंदिर उसका पुनर निर्माण कराया सुलू वंश मुखिरूप से वैशनो मतावलंबी थे यानि विजयनगर में ही अलग-अलग वंश अलग-अलग समधाय के थे सुलू वंश वैशनो मत के थे और उन्होंने अपने शासनकाल में शैव और वैशनो दोनों मंदिरों को संदक्शन प्रणान किया मतलब ये लोग एक तरीके से सभी धर्मों के प्रती समान थे तुलू वंशातक कृष्ण देवराय ने वैश्णो मंदिर बनाया कृष्ण स्वामी मंदिर का निर्मान कराया और साथ ही ऐसे अनोक दाहरण है जहां उसने शिव मंदिरों को भी अनुदान दिया इसी प्रकार जो चोथा वंश है अन्तिम वंश अरविदु राजाओं का इन्होंने भी वैश्णो मंदिरों को अनेकों और पहार दिये राजाओं संप्रदायों और विभिन मंदिरों में क्या संबंध था राजाओं विभिन संप्रदायों और मंदिरों के बीच के संबंध पर अब थोड़ा हम जाने सरप्रथम मनविजय नगर शास्कों ने जो उनका दूरस्थ स्थल था फार्देस पॉइंट दक्षन भारत का याने तमिल खेत्र ये तमिल खेत्र पर उनका कपजा था उनका प्रभाव था उनका वर्चस्व था लेकिन इन भुभागों में अपने प्रभावशाली नियंत्रण को बनाने या अपने नियंत्रण को प्रभावशाली बनाने के लिए उन्होंने धर्म का सहरा लिया याने तमिल खेत्र के जो वैशनव लोग थे जो वहाँ सबसे बड़ा समुदाय था इन वैशनव संतों और वैशनव मुखियाओं वैशनव धर्म के मुख्य अनियाईयों का इन्होंने सहयोग प्राप्त किया आपको याद होगा कि दक्षन भारत में दो परंपराएं उस समय चल रही थी एक थी वैशनव परंपरा और दूसरी थी शैव परंपरा जो शिव के उपासक थे और जो शिव के उपासक थे उसके संद नायनार कहलाते थे और वैश्ण उपासकों के संद अलवर कहलाते थे तो इन्होंने जो ज़्यादा बड़ा समुदाय था वैश्ण के जो अनियाई थे उनका सहयोग प्राप करने के लिए काफी प्रयास किया और उसका कारण क्या था ताकि उनका प्रभाव ये राजशाहियों का प्रभाव ये विजैनगर के शासकों का प्रभाव वो दुरत जो तमिल ख्षेतर है वहाँ पर उसका बना रहे दूसरा ऐसा करके धार्मिक सहयोग प्राप्त करके ये जो शासक थे एक तरीके से अपने शासन को अपने शासन की शक्ति को वैजिता भी प्रदान करते थे याने तारकिक दृष्टि देते थे और वैजिता प्रदान करने के लिए ये लोग धार्मिक संगठनों के साथ भी जुड़ गया ये धार्मिक संगठन कई तरह के थे जैसा मैंने अभी बताया धार्मिक संगठनों का अर्थ है विविन धार्मिक संप्रदाय है उनका सहयोग सतत रूप से इन्होंने सजगता से प्राप्त किया और उसके लिए सतत प्रयास रथ रहे और कारण क्या दक्षिन में अपने अपने प्रभुत्व को प्रभाव शाली बनाए रखना अपने प्रभाव को एक मजबूती देना इसके साथ ही राजा संप्रदाय वह मंदिरों के बीच में चार प्रमुक्द बिंदु थे राजा संप्रदाय और मंदिर ये जो तीन पक्षियों की जो बात हुरी है इसको ए बारे मे चार मुखे बाते थी सर्व प्रठम पहली बात जो थी राजा, संपर्डाय और इनके बीच मंदिरों के बीच के सिम्मन्द को लेकर पहली बात हमें ख्याल लखनी है कि जो मंदिर थे वे राजाच्श का एक बहुत राजसु के स्वामित्यु का एक प्रमुक आधार हुआ करते थे और इसलिए त्यूंकि राजसु के स्वामित्यु का प्रमुक आधार थे इसका आर्थ यह हुआ कि राजसु का बहुत सा हिस्सा उनके पास जाता था यानि आर्थिक रूप से यह मंदिर बहुत संपन्न थे और इनकी यही संपन्नता शायद उनके और राजाओं के बीच में अच्छे संपन्नों का कारण बनी तो पहला कारण राजस्व का मुख्य श्रोत होना मंदिरों का दूसरा कारण जो संप्रदाई मुख्या थे विबने संप्रदायों के जो मुख्या हुआ करते थे ये मुख्या एक तरीके से मंदिर और राजाओं के बीच एक लिंक का काम करते थे मध्यस्थ का काम करते थे तो ये दूसरा महत्पूर्ण बिंदू है ये तीनों के बीच के संबंदों को समझने का कि जहां तक मंदिरों की बात है राजस्व के लिए महत्पूर्ण थे संपरदाय की बात है तो संपरदायों के समर्थन के लिए ये राजा लोग पतकाली इंशासत, साμपरदाय के मुख्याओं को मद्धस्त के रूप में देखते थे किनके बीच के मद्धस्त, राजाओं और मंदिरों के बीच की मद्धस्ताके लिए तीसरा, जहां तक मंदिरों की बात है, मंदिरों की देखरे, रख रखाओ, उसका मेंटेनेंस करने के लिए सामपरदाएक वर्ग थे तो इस परकार हर मंदिर किसी ने किसी वर्ग से संपरदाए, किसी ने किसी संपरदाए से जुड़ा हुआ था, किसी ने किसी धार्मिक गुट से जुड़ा हुआ था और जिनके ऊपर यह अहम जिम्मेदारी थी कि वे अपने उस मंदिर को उसको देखभाल करें उसका रख रखाओ करें और साथ ही उसके वारधाक्य में मदद करें लेकिन यदि मंदिरों को लेकर कुछ विवाद होता था तो इसमें संप्रदायों का कोई रोल नहीं होता था मंदिर के से जुड़वे किसी भी तरह के विवाद में चाहे वो राजस्व का हो चाहे दान का हो चाहे कई तरह के विवाद हो सकते हैं इन विवादों के मामले में संपरदायों का कोई विशेश हस्तक खेप नहीं था, विवादों के लिए मामले राजा के पास ही जाते थे, और विवादों को सुलजाने का जो जिम्मा था, वो राजाओं का एक तरीके से होता था, यानि राजा मंदिरों के मामले में दखल भी दे सकते थे और विवाद तो एक सतत पक्रिया है किसी न किसी बात को लेकर विवाद होते थे तो राजाओं का दखल एक तरीके से नीमित रूप से मंदिरों के मामले में बना होता था लेकिन अब चौथा बिंदू जो आपको समझना है वो ये है कि ये जो विवाद थे जो विवाद होते थे मंदिलों के लेकर इन विवादों को राजा तो सुल जाते थे राजाओं का ये एक तरीके से जम्मा था कि इन विवादों को सुल जाया जाए लेकिन यह जिम्मा वे वैधानिक दृष्टि से नहीं सुलजाते थे दूसरे शब्दों में इसके लिए कोई ऐसी प्रक्रिया नहीं थी कानूनी प्रक्रिया या राजाओं का ये कोई ऐसा समवैधानिक दायत तो नहीं था कि वे इस मामलों को सुलजाएं ये तो इसलिए सुलजाते थे इसलिए मंदिर के मामले में दखल देते थे ताकि प्रशासनिक व्यवस्था बनी रहे तो इस प्रकार हम ये समझ सकते हैं कि प्रशासनिक व्यवस्था को बनाया रखने के लिए राजाओं के लिए अपरिहार बना दिया गया था कि वे मंदिरों के विवादों में दखल दें और इसे सुलजाएं यद्यपी उनकी यह स्थिति मंदिर विवाद में वैधानिक स्थिति नहीं थी कानूनी स्थर पर नहीं थी यह तो केवल प्रशासनिक विवस्था को बनाये रखने के लिए यह प्रशासनिक विवस्था से अर्थ है कि यह दि मंदिरों का विवाद नहीं सुलज़ता है किसी भी तरह का विवाद यहां पर हम मंदिरों की बात कर रहे हैं तो उसका असर संपरदाय पे पढ़ता है, वहां के ख्यत्र की शान्ती पर पढ़ता है, उस ख्यत्र के law and order की इस्थिति पे पढ़ता है, कानूनी व्युस्ता पे पढ़ता है, और ये सब बातें तो अंतिता प्रशासन की हैं, और प्रशासन का मुख्या तो निश्चित रख थे, और एक दूसरे के पोशक भी हम कह सकते हूं, तीनों एक दूसरे को समहाल के रखते थे, मंदर राजा सुदेकर, राजा को, राजा मंदरों की समस्याएं सुलजाते हुए, और संपरदाय मंदरों की देख भाल करके, मंदरों की व्यवस्था को बनाया रखने के ल लेकर 1650 यानि तीन सो वर्ष इन तीन सो वर्षों में इतने मंदिरों का निर्माण हुआ दक्षिन भारत में जिसकी संख्या असीमित है ये मंदिरों का निर्माण इस बात का परिचायक है कि मंदिर कितने अहम थे ततकालीन समाज में और धार्मिक व्यवस्था धार्मिक व्यवस्था कितनी महत्पूर्ण थी उस समय के शासिन के लिए उस समय के शासिकों के लिए यहां तक कि मंदिर को देखकर विजयनuggर का चैन हुआ राज्धानी का हम्पी का मंदिरों के कारण या धर्म के कारण दक्षन भारत पे प्रभाव बढ़ाने में इन शासि को मदद मिलेगी ऐसा इन शास्कों का मानना था तो आप समझ सकते हैं मंदिरों की महत्ता मंदिरों की गतिविजियां क्या थी धार्मिक केंद्र तो थे राजाओं के साथ इनका संबंध था साथ ही ये स्वैम राजस के बहुत बड़ा एक श्रोट थे तंपरदाय की इसमें बहुत बड़ी भूमिका थी मंदिरों के चलाने में सो आखिर मंदिर करते के मंदिर का मंदिर कैसे चलाये जाते थे वहां क्या-क्या होता था क्या-क्या उनकी गत्विधियां थी इस बातों पर यदि मिचार करें तो आप कोई जानना होगा कि इस तरह के मंदिर जो किसी समाज के धुरी की तरह कारे कर रहे हूं जैसा कि विजयन अगर सामराजी की हम बात करें तो लगता है ऐसे मंदिर बहुत विविध कारियों के केंदर बने होंगे इसमें कोई दो मतनी के मंदिर में विविधियों की विविधिता रही होगी और विशेश रूप से ये मंदिर शिक्षा के केंदर रहे होंगे क्योंकि तत्काली समाज में जो विदेश से यातरी आए शिक्षा के नाम से कुछ अलग संस्थाएं हों इसका कोई विशेश विविवरण नहीं मिलता है लेकिन मंदिरों के महत्ता को देखते हुए ये आभास जरूर होता है उनके विवरणों से के मंदिर केवल विविधिता या विविद गतिविधियों के ही केंदर नहीं रहे होंगे बलकि उसमें शिक्षा का स्थान अहम रहा होगा चाहे वह धार्मिक गतिविधियां हो चाहे सामाजिक गतिविधियां हो राजनेतिक गतिविधियां उसके बाद शिक्षा संबंदी गतिविधियां अन्य आर्थिक गतिविधियां ये सब वहां पे चलती थी और इस प्रकार जो मंदिरों में जो हल्चल सतत रूप से बनी रहती थी वो वास्तों में समाज का केंदर बन चुके थे जो मंदिर का जो विशाल भू स्वामित्व और बैंकिंग व्यवस्त था आखिर हमने जैसे देखा पूर में भी कि मंदिर विशाल ही नहीं थे बलकि मंदिरों को जो निर्मित किया गया वह विशाल भूमी में किया जाता था और बहुत बार बारम बार राजाओं ने व्यापारियों ने समझाय ने संप्रदाय ने कुछ अन्य वर्गों ने समय समपर मंदिरों को दान दिया था जो उस समय की एक प्रथा थी शासक मंदिरों के निर्माण, मरम्मात और रख रखाओं को अपना एक बहुत पवित्र धार्मिक करतव भमत्ते थे इसलिए विजय नगर सामराज में मंदिर, महटपूंट धार्मिक स्थल, सामाजिक स्थल, साक्रितिक केंद्र और आर्थिक केंद्र के रूप में विक्सित हुए विजय नगर सामराज के काल में मंदिरों के पास बड़ी विस्तरित भूमी हो गई थी विशाल मंदिरों में पूझे जाने वाले देवी देवताओं को सैक्ड़ों गाउं अनुदान में दिये गए देवतान ग्रामों की आये को मंदिर की विबिन गतियों में खर्चिया जाने लगा और उसमें किया जाता था इससे धार्मिक कर्मचारियों का पोर्शन होता था और आनुष्ठानिक कारियों के लिए जो खाद्य चड़ावा अथ्वा अन्य सामगरियों को खरीदा जाता था वह इसी दान से संभाव था आनुष्ठानिक प्रायजनों के लिए राज्य मंदिरों को नगत धर्म दान भी परदान करता था ये राज्यों के ध्वारा धार्मिक प्रचार प्रथार के लिए बहुत अच्छा कुदम था मंदिरों की सिचाई सम्मंदी कारियों में भी बड़ी महत्पूर्ण भूमी का होती थी देवदान भूमी प्राप्त बड़े मंदिर एक सिचाई विभाग भी होता था इन मंदिरों में ये सिचाई विभाग का काम था कि खेती के लिए सिचाई के साधनों की व्यवस्था करना इसका एक अन्य महत्पूर्ण कार था मंदिरों को प्राप्त मुद्रा अनुदानों का समुचित उप्योग करना तो बहुत बड़ी भूमी का स्वामित्व मंदिरों को मिला हुआ था तो जदि हम मंदिरों की गतिविदियों की बात करें तो शिक्षा का केंद्र होने के अलावा निश्चित रूप से इनका एक मुख्यकार भू स्वामित्व को बनाए रखना और उसके लिए आवश्यक कारे करना रहा होगा इसके साथ ये लोग बैंकिंग भी करते थे याने इनके पास जो धन है जो राजस्व के माध्यम से आया है इसका कुछ न कुछ ये उप्योग करते रहे होंगे बैंकिंग विविन ने प्रयोजन के लिए विविन ने आयोजन के लिए समय समय पर कर्ज देते थे ऐसा विवरणों से चाहे निकोलो कॉंटी के हों चाहे अन्य पृतगाल से आय हुए डेमिंगो पेस के हों ये जितने भी विवरण हैं इससे ये परिलक्षित होता है स्पष्ट कि मंदिर अपने धन से लोगों को कर्च भी देता था और उस कर्ज की एवज में वह भूमी रखता था यानि भूमी के स्थान पर किसी को यदि पैसे की जरत है तो उसे पैसा दिया जाता था लेकिन वह था भूमी के स्थान पर इसके साथ भूमिके स्थान पर कर देने से मंदिरों को एक अत्रिक्त आय भी मिल जाती थी तो इस प्रकार ये जो भूमिया थी जो जमीने थी ये एक अत्रिक्त आय का जरिया भी बनी अगला बिंदु जहां तक इसकी आर्थिक गतिविदी की बात है तो वह है ये मंदिर रोजगार के केंद्र अवश्य रहें होंगे विशाल मंदिर, विशाल भूमी, भूमी स्वामित्व, विशाल धन इन सब को देखना, रख रखाओ करना, इनकी सुरक्षा, इनके मेंटेनिंस, इनकी व्यवस्था इसको करने के लिए बहुत लोगों की जुरत पढ़ती रही होगी और इस प्रकार ये जरूरतों को पूरा करने के लिए बहुत लोगों को मंदिरों में रोजगार या मंदिरों से जुड़े हुए कारियों में उससे जुड़े हुए गतिविदियों में रोजगार मिलता रहा होगा तो इस प्रकार ये मंदिर रोजगार के भी केंदर थे कर्ज की जहां तक बात करें ये व्यक्ति को तो कर्ज देते ही थे साथ ही ग्राम सभाओं को भी कर्द देते थे जो तद्काली गावों में उस समय ग्राम सभाओं की प्रसा थी वहां पे भी ये कर्द देते थे भूमी के बदले जैसा बताया गया इनके अपने व्यापार संगठन भी थे याने ऐसे विशाल मंदिनों का एक अपना अपना एक दल भी एक अपना गुड भी होता था जिसका काम था व्यापार से जुड़े रहना और तद्कालीन व्यापार से इनका सता संबंध बना रहा आखिर धन था ही धनाडे लोग हमारा व्यापार काफी होता था तो मंदिरों ने इसमें भी अपना हाट डाला और विभिन्न गत्विजियों की अदि बात करें तो इसमें व्यापार भी इनकी गत्विदी का एक हिस्चा था व्यापार जतना विस्तरित लाब उतना ही ज़्यादा दान से प्राप्त हुई राजस्व से प्राप्त हुई आए और इसके साथ ही व्यापार से आए तो इतनी आए का ये लोग उपियोग जो करते थे मंदिर के लोग ये विभिन उद्देशों में करते थे और इन उद्देशों की यदि बात करें तो हम समझ सकते हैं कि शिक्षा का प्रचार पसार आदी राजाओं को भी मदद करना ये इनका उद्देश रहा होगा इनके धन के उपियोग का उद्देश इस प्रकार मंदिर एक आर्थिक केंदर रहे होंगे इसमें कोई दो मत नहीं सामाजिक तो थे ही सामाजिक केंदर तो थे ही मंदिर शिक्षा के केंदर तो थे ही मंदिर धार्मिक केंदर अवश्य रहे होंगे इसमें कोई दो मत नहीं अब हम देखते हैं कि मंदिर एक आर्थिक केंदर भी थे आर्थिक व्यवस्था का केंदर बिंदु थे शासको ने मंदिरों से सबध पूर्व कालिक जो परंपराई रही होंगी पहले जो परंपराई चलती होंगी उसको मात्र अपनाया ही नहीं बलकि उसको नवीन रूप भी दिया और नवीन रूप ही नहीं दिया उसको और विकसित किया उसमें नवीनता प्रदान की और नवीनता के साथ-साथ इन परंपराओं का, मंदिरों की परंपराओं का, मंदिरों के, का जो अपनी शैली है, उसको विस्तृत करने में इन शासकों ने बहुत योगदान दिया होगा राज की प्रतिकृति मूर्टियां जो राजाओं की मूर्टियां होती थी इन मूर्टियों को समय समय पर इन मंदरों में लाये जाता था दर्शन के लिए तो इन मूर्तियों को मंदिर में दर्शन के लिए लाने के पीछे उद्देश क्या होता था शायद मुख्य उद्देश रहा होगा अपनी सत्ता अपनी ताकत का प्रदर्शन और साथ ही जनता से सद्धा अर्जित करना लेकिन मुख्य रूप से ये जो राजशाही परंपराओं में बने हुए जो मूर्तियां थी इन मूर्तियों को मंदिर लाने का उद्देश निश्चित रूप से रहा होगा अपनी शक्ति का प्रदर्शन करना और साथ ही अपनी सत्ता का दियोतक बनाना